25 तारीख से इंडिया और इंग्लैंड की Test Series शुरू होने वाली है। ऐसे में एक झटका Team India को ऑलरेडी लग चुका है। विराट कोहली पहले दो टेस्ट मैचेस मिस करने वाले हैं पर्सनल रीजंस के चलते। ऐसे में बड़ा सवाल यह है, विराट कोहली को कौन करेगा Replace? और इस सवाल का जवाब देते हुए सुनील गावस्कर ने दिया है बहुत बड़ा बयान और बहुत शॉकिंग भी है, क्योंकि श्वेता ना ही केएल राहुल ना ही Shreyas Iyer, उन्होंने एक ऐसे यंगस्टर का नाम लिया है जो कहीं ना कहीं एक्सपेक्टेड बिल्कुल भी नहीं था।
बिल्कुल, और उस यंगस्टर का अगर आप नाम सुनेंगे तो आप बहुत ज़्यादा चौंक जाएंगे, क्योंकि हम तो बहुत ज़्यादा शॉक्ड हैं इस नाम को सुनकर कि नंबर चार पे ये यंगस्टर बल्लेबाजी कर सकता है। अक्सर इस यंगस्टर को आईपीएल में धमाल मचाते हुए हम देखते हैं।
बिल्कुल।
हाँ, टेस्ट cricket खेला है लेकिन बहुत एग्रेसिव बैटिंग करते हैं ये जो है, लेकिन नंबर चार पे विराट कोहली जैसे बल्लेबाजी, क्योंकि नंबर चार पे अगर आप किसी खिलाड़ी को Replace कर रहे हो तो आपको वैसे खिलाड़ी ला, लाना पड़ेगा ना कि जो उसी तरह से खेले,
बिल्कुल और और श्वेता मेरे को लगता है जब आप विराट कोहली की Replacement के बारे में बात कर रहे हैं तो आपको बहुत सोच समझकर बात करनी चाहिए, क्योंकि विराट कोहली खुद बहुत दिग्गज खिलाड़ी हैं, टेस्ट टीम में भी बहुत अच्छे स्पॉट पर बैटिंग करते हैं।
सोच समझ कर। बिल्कुल। हम्म।
और श्वेता सबसे बढ़िया बात मेरे को विराट कोहली की ये लगती है, स्लेजिंग और चैलेंजेस को एक्सेप्ट करने के लिए हमेशा तैयार बैठे रहते हैं। और हमें पता है one of the most aggressive batsman है when it comes to test. उनको स्लेज करोगे वो बैट से जवाब देंगे, फिर जब बॉलिंग की बारी आती है वहां पे फील्ड पे बेस्ट स्पॉट, टफ स्पॉट जो होते हैं वहां पे फील्डिंग करते हुए नजर आते हैं, थोड़ी थोड़ी हेल्दी स्लेजिंग चलती रहती है, कहीं ना कहीं क्वालिटी खिलाड़ी है विराट कोहली। ऐसे में उनकी Replacement शायद ही Team India ला पाए, लेकिन प्रबल दावेदार बहुत सारे। और ऐसे में सुनील गावस्कर ने अब एक बयान अपना दे दिया है, उसमें ना ही केएल राहुल का नाम उन्होंने लिया, ना ही Shreyas Iyer का नाम उन्होंने लिया। हम बताएंगे किस यंगस्टर खिलाड़ी का उन्होंने नाम लिया। नजरें डालते हैं सुनील गावस्कर के इस बयान पर।
यशस्वी जायसवाल होम कंडीशन में आसानी से जम जाएंगे, वो भी बाएं हाथ के खिलाड़ी हैं। मुझे लगता है कि वो इस Test Series के बाद भारतीय टेस्ट टीम में खुद को पूरी तरह से स्थापित कर लेंगे। उन्होंने आक्रामक बल्लेबाजी की, शुरुआत में काफी सतर्क रहे और फिर पिच को पढ़ने के बाद उनका स्ट्रोक लगाना देखने लायक था। मुझे आशा है कि वो इसे दोहराएगा।
बिल्कुल क्वाइट शॉकिंग, लेकिन यशस्वी जायसवाल का सुनील गावस्कर ने नाम लिया है कि विराट कोहली को Replace कर सकते हैं और प्रायोरिटाइज कर रहे हैं सुनील गावस्कर। श्वेता, आपको क्या लगता है, क्या ये यंगस्टर जगह लेने वाला है विराट कोहली की? क्योंकि विराट कोहली की Replacement ढूंढना बहुत मुश्किल होता है, सोच समझ कर बोलना चाहिए, लेकिन अगर सुनील गावस्कर कह रहे हैं तो वो भी कुछ सोच समझ कर जरूर कह रहे होंगे।
मुझे तो टू बी ऑनेस्ट ध्रुव ये स्टेटमेंट समझ नहीं आई कि यशस्वी जायसवाल को का उन्होंने नाम क्यों लिया, क्योंकि जायसवाल की बात करें तो अभी वो ओपनिंग ही करते हैं, जहां भी खेलते ओपनिंग करते हैं। हाँ, फर्स्ट क्लास में नंबर तीन पे बल्लेबाजी उन्होंने करी हुई है, लेकिन नंबर चार पे टेस्ट Indian Cricket Team में टेस्ट में बल्लेबाजी करना थोड़ा सा मुझे मुश्किल लग रहा है, क्योंकि पहली बात तो वे ऑफ बैटिंग बहुत डिफरेंट है, नेचर भी बहुत डिफरेंट है बल्लेबाजी करने का।
बिल्कुल।
विराट कोहली की बात करें तो वो थोड़ा ठहर ठहर के बल्लेबाजी करते हैं, वहीं जायसवाल की बात करें तो हमने अभी उनकी परफॉर्मेंस देखी साउथ अफ्रीका में, सेंचुरियन में भी हमने देखा, फिर केपटाउन में भी देखा, इतना कुछ कमाल धमाल वो कर नहीं पाए। हाँ, इंडियन कंडीशंस में पता है कि यशस्वी जायसवाल बहुत ज़्यादा खेले, लेकिन इंडियन कंडीशंस में वही खिलाड़ी फायदा उठा सकता है जिसको थोड़ा सा एक्सपीरियंस हो।
बिल्कुल।
सबसे बड़ी बात एक्सपीरियंस आपको नहीं है और आपने नंबर चार पे बल्लेबाजी आपको विराट कोहली को Replace करना है। सबसे पहली बात तो कोई यंगस्टर आएगा तो उसके दिमाग में यही होगा कि भाई मैं विराट कोहली की पोजीशन पे खेल रहा हूँ।
बिल्कुल सही कहा श्वेता, लेकिन मेरा मानना यह है कि अगर आप विराट कोहली के प्रेशर को लेके अगर आप Replacement ढूंढेंगे तो शायद ही आपको Replacement मिलेगी।
हाँ।
अगर आप एक चीज देखें, रोहित शर्मा इस टाइम के टॉप ओपनर है, ODI team of year of the year के जो है कप्तान भी है। ऐसे में रोहित शर्मा भी पहले मिडल ऑर्डर ही बैटिंग करते थे, फिर उनको प्रमोट करा गया और तब जाके वो एक अच्छे ओपनर के तौर पर सामने आए और अब one of the finest opener है। तो एक ऐसा भी हो सकता है कि सुनील गावस्कर ने इसलिए यशस्वी जायसवाल का नाम लिया क्योंकि ओपनिंग में हमने सीधे साउथ अफ्रीका में उन्हें भेजा तो वो कुछ खास कमाल नहीं कर पाए। तो ऐसे में डाउन द ऑर्डर थोड़ा प्रमोट करके अगर जायसवाल को भेजे तो क्या पता वहां पे अच्छी बैटिंग करे, होम कंडीशंस है, बेस्ट ऑप्शन है, यहाँ पे इंग्लैंड सामने होगी, फिर क्या पता अच्छी बैटिंग करे और यशस्वी जायसवाल को धीरे धीरे ऊपर जो है प्रमोट करते रहे। क्योंकि सुनील गावस्कर ने इस बयान में यह भी कहा है कि यशस्वी जायसवाल के पास क्वालिटीज है, आने वाले टाइम में वो टेस्ट टीम में अपनी परमानेंट जगह भी बना सकते हैं।
बिल्कुल डेफिनेटली उनके पास क्वालिटीज़ है। वेस्ट इंडीज़ दौरे में उन्होंने डेब्यू किया था, वहाँ डेब्यू में ही मतलब शतक लगाया था टेस्ट में। उसके बाद से ज़्यादा देखा जाए तो टेस्ट मैचेस का एक्सपीरियंस है नहीं, एक वेस्ट इंडीज़ में खेला था और एक अभी साउथ अफ्रीका में खेला था। इतना ज़्यादा देखा जाए तो एक्सपीरियंस नहीं, बहुत कम मैचों का एक्सपीरियंस है यशस्वी जायसवाल के पास टेस्ट में। लेकिन वही है कि शतक जब उन्होंने लगाया था टिक टिक कर, वहाँ बल्लेबाजी वो कर ही ली थी, लेकिन सबको पता है कि ओपनिंग और नंबर चार की पोजीशन बहुत बड़ा डिफरेंस होता है। तो अगर आप ये सीरीज जीतने के लिए सोच रहे हैं तो मुझे नहीं लगता कि यशस्वी जायसवाल नंबर चार के लिए कोई प्रबल दावेदार है। आपके पास बहुत सारे खिलाड़ी हैं जो लाइन में लगे हुए हैं, आप उनमें से किसी खिलाइए, क्योंकि अगर आप यशस्वी जायसवाल को ओपनिंग में लेकर आते हैं तो फिर आप ओपनिंग किससे करवाएंगे?
बिल्कुल।
शुभमन गिल के साथ आप दोबारा जाएंगे, क्योंकि शुभमन गिल को अभी आप नंबर तीन पे खिला रहे हैं, और अगर ओपनिंग शुभमन गिल से नहीं करवाते तो फिर नंबर तीन पे आप किसे खिलाएंगे?
बिल्कुल
ये सारे सवाल भी हैं।
बिल्कुल सही कहा श्वेता, सवाल बहुत सारे हैं, लेकिन अगर फ्यूचर पर्सपेक्टिव से देखें, अगर आप एक यंगस्टर को प्रिपेयर कर रहे हैं टेस्ट टीम के लिए, क्योंकि ऑब्वियस सी बात है आप सिर्फ ओडीआई टी ट्वेंटी आई के भरोसे नहीं जा सकते, आगे आपको टेस्ट में भी बहुत अच्छी परफॉर्मेंस दिखानी होती है, क्योंकि टेस्ट फॉर्मेट एक ऐसा फॉर्मेट होता है जहां पे एक्चुअल में आपकी स्किल सेट जो है टेस्ट होती है।
हम्म।
बाकी आप अपना ओपिनियन इस बारे में बता सकते हैं कमेंट सेक्शन में, आपके हिसाब से कौन लेगा विराट कोहली की जगह, आप ये भी बता सकते हैं कमेंट सेक्शन में। तब तक के लिए देखते रहिए Toofan sports, like share subscribe Toofan sports.